Good morning students. Today I am going to teach you chapter 7 decimals. So today's topic is convert the decimal into fractions. हमने अपने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ा था? मिक्स्ड फ्रैक्शंस को डेसिमल में कन्वर्ट करना और फ्रैक्शंस को डेसिमल में कन्वर्ट करना। अब हम इसमें क्या करेंगे? Convert the decimals into fractions. आपको यहाँ पे मेरा एग्जाम्पल्स दिख रहा होगा, ये डेसिमल्स में दिया गया है, इसे हमें कन्वर्ट करना है फ्रैक्शंस में। इस डेसिमल्स को हम किसमें कन्वर्ट करेंगे? फ्रैक्शंस में। तो अब हम आज सीखेंगे डेसिमल्स को फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करना। सो फर्स्ट एग्जाम्पल क्या लिखा है? 5.3 मीन्स 5.3। अब आपको देखना है यहाँ पर पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स हैं? वन डेसिमल्स। पॉइंट के बाद कितने कितने डेसिमल्स हैं? वन डेसिमल्स हैं। सो हम क्या करेंगे, मैं आपको एक इजी ट्रिक बता रही हूँ जिसे हमें कुछ भी न डिवाइड करना होगा, हमें ऐसे हम ऐसे ही आंसर हम इसे ऐसे ही कन्वर्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर डेसिमल थी 5.3, इस डेसिमल्स को हम कन्वर्ट करेंगे फ्रैक्शंस में। सो, पहले हम इस पॉइंट को हम क्या कर देंगे, गायब कर देंगे, मीन्स नहीं लिखेंगे। अब फ्रैक्शंस में बनाना है तो हमें ये डिवीजन पार्ट को तो ऐड करना होगा, 53 बाय। अब मैंने आपसे पूछा कि पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स है? वन डेसिमल्स है। पॉइंट के बाद कितने नंबर है? वन नंबर है सिर्फ। तो हमें क्या करेंगे, हम यहाँ पर वन ज़ीरो लगाएंगे, मीन्स टेन। क्या हो जाएगा? टेन। याद रखना है पॉइंट के बाद अगर वन डेसिमल है तो मीन्स टेन, पॉइंट के बाद अगर टू डेसिमल्स हैं तो मीन्स हंड्रेड, पॉइंट के बाद अगर थ्री डेसिमल्स हैं तो थाउजेंड, पॉइंट के बाद फोर डेसिमल्स हैं तो क्या होगा? टेन थाउजेंड। मीन्स ज़ीरो ऐसे ही बढ़ता जाएगा, बस आपको काउंटिंग करनी होगी पॉइंट के बाद वाले डेसिमल्स को। जैसे मैंने अभी आपको करके बताया, यहाँ पे 5.3 था तो आपको क्या करना है, इस पॉइंट को हटा देना और 53 लिखना है, फिर अपॉन लगाना है। फिर आपको यहाँ पर देखना है पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स हैं, वन डेसिमल है, मीन्स वन नंबर है ये, तो हमने कितने ज़ीरो लगाए हैं, वन, तो क्या बन गया ये टेन। याद रखना है डेसिमल के बाद, पॉइंट के बाद जितने भी डेसिमल्स होंगे उतने ज़ीरो लगेंगे। पहले हम वन लिख लेंगे, उसके बाद हम ज़ीरो ऐड करते जाएंगे। सो अब मैंने दूसरा एग्जाम्पल्स क्या लिखा है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। तो हमें क्या करना है, इस पॉइंट को पहले हमें गायब कर देना है। तो ये ज़ीरो ज़ीरो, कभी भी नंबर्स के पहले जो भी ज़ीरो लिखे होते हैं उसकी कोई भी वैल्यू नहीं होती है। तो हम क्या यहाँ पे लिखेंगे, सिर्फ नाइन।
न्यूमरेटर क्या आएगा? नाइन। फिर हम क्या लगाएँगे? अपॉन। अब मैंने आपसे इसमें पूछा था पॉइंट के बाद कितने डेसिमल है? इसमें वन था। अब इसमें देखिए पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स हैं? वन डेसिमल्स, टू डेसिमल्स। कितने डेसिमल्स हैं? टू। मीन्स यहाँ पे कितने लगेंगे? ज़ीरो, टू ज़ीरो लगेंगे। पहले हम वन लिख लेंगे, फिर कितने ज़ीरो लगाएँगे? टू ज़ीरो। मीन्स क्या बन गया? हंड्रेड। मैंने अभी आपको क्या बताया? पॉइंट के बाद हमें डेसिमल्स को काउंट करेंगे। One decimals, two decimals means two zero. तो हम क्या लिखेंगे डिनोमिनेटर में? पहले वन लिखेंगे, उसके बाद कितने ज़ीरो लगाएँगे? टू ज़ीरो, क्योंकि डेसिमल कितने डेसिमल है यहाँ पर? टू डेसिमल, इसलिए हमने यहाँ पर टू ज़ीरो लगाया। इसमें वन डेसिमल था, इसलिए मैंने क्या लगाया है? One zero. अब नेक्स्ट थर्ड एग्जाम्पल क्या दिख रहा है हमें? सिक्स पॉइंट ज़ीरो एट। याद रखना है, देखो सिक्स है, फिर पॉइंट है, फिर ज़ीरो है, फिर एट है। तो हम क्या लिखेंगे? इस पॉइंट को हम क्या कर देंगे? गायब कर देंगे, मीन्स हटा देंगे। सिक्स ज़ीरो एट, इस ज़ीरो को हम लिखेंगे क्योंकि वो सिक्स और एट के बीच में है, मिडिल में है, इसीलिए हम इस ज़ीरो को लिखेंगे। तो क्या बन गया ये नंबर? Six hundred eight. अब हम अपॉन की साइन लगाएंगे, अपॉन मैंने लगा दिया है। अब आपको क्या करना है, कौन सा स्टेप अभी आपको देखना है? पॉइंट के बाद वाले डेसिमल्स को देखना है कि इसमें कितने डेसिमल्स हैं। तो पॉइंट यहाँ पर है, तो अब हम काउंटिंग करेंगे, वन डेसिमल, टू डेसिमल्स। इसमें भी कितने डेसिमल्स हैं? टू डेसिमल्स। तो मीन्स यहाँ पर भी क्या आएगा? हंड्रेड। क्या आएगा? Hundred. Two decimals means hundred, three decimals means thousand, one decimal means ten. So क्या हो गया fraction? Six hundred eight by hundred. So next zero point one five means अब हम इस पॉइंट को क्या कर देंगे? पहले गायब कर देंगे, मीन्स हटा देंगे। सो फिफ्टीन अब अपॉन करेंगे। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? पॉइंट के बाद डेसिमल काउंट करना। So one decimal, two decimal means hundred. अब next fifth example two point eight. अब हमें क्या करना है? फर्स्ट स्टेप क्या करना है? पॉइंट को पहले हमें क्या करना है? हटा देना है, मीन्स ट्वेंटी एट बन गया ये। अब हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे? अपॉन लगाएंगे। अब उसके बाद हमें क्या करना है? डेसिमल को काउंटिंग करनी है कि पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स हैं। तो पॉइंट के बाद कितने डेसिमल्स हैं? Only one decimal, so ten. One decimals का मतलब क्या होता है? टेन। अब हम नेक्स्ट देखेंगे। Next example zero point two seven means इस पॉइंट को पहले हम क्या करेंगे? हटाएंगे। मीन्स क्या बन गया? ट्वेंटी सेवन क्या बन गया? न्यूमरेटर। अब हमें डिनोमिनेटर चाहिए, तो पहले हम क्या करेंगे? पॉइंट के बाद डेसिमल्स को काउंट करेंगे। One decimal, two decimal means hundred.
सो, कितना इजी है इसे डेसिमल्स को फ्रैक्शंस में कन्वर्ट करना। अब कोई भी डेसी ऐसे डेसिमल्स दिए होंगे तो आपको इसी तरह ही क्या करना है, उसे फ्रैक्शंस में बनाना है। So I hope you will be understood. Thank you and have a nice day.